अस्सलाम वालेकुम। अगर मछली का सालन बनाते वक्त मछली की बोटियाँ बुर जाती हों तो मछली के टुकड़े देगची में डालते वक्त थोड़ा सा बेसन डाल दें। जो काम लोगों के सामने करने को नापसंद करते हो वो तन्हाई में भी ना किया करो। रात को डर लगता हो तो आड़ू खाया करो। कैंसर की बीमारी में अनानास का जूस पीने से आफाका होता है। खाना खाने के फ़ौरन बाद सोने से गुरेज़ करें। खाना खाने के फौरी बाद नहाने से गुरेज़ करें। खाना खाने के बाद सिगरेट नोशी से गुरेज़ करें। खाना खाने के फौरी बाद फल खाने से गुरेज़ करें। महीने में कम अज़ कम एक बार अंगूर खाने से गुर्दों में पथरी नहीं होती। आम को छिलके समेत खाने से याददाश्त तेज़ होती है। निहार मुँह आलू का पानी और चीनी मिलाकर पीने से बाल कभी सफ़ेद नहीं होते। सुबह निहार मुँह पुदीने का पानी पीने से चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं पड़ती। हाथों और पैरों का रंग साफ़ करने का तरीका, एक आलू काट कर इसका रस निकाल लें, फिर इसमें बेसन और हल्दी डालकर पेस्ट बनाकर हाथों और पैरों पर लगाएं और मसाज करती रहें। पंद्रह मिनट तक सूख जाने के बाद जिल्द को ठंडे पानी से धो लें। तहकीक के मुताबिक पाँच मिनट का शदीद गुस्सा आपके क़ुव्वत मुदाफ़ियत के निज़ाम को चार से पाँच घंटे के लिए ख़राब कर देता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल सफ़ेद ना हों और हमेशा काले रहें तो अपने सर पर मूली का रस लगाएं, इससे आपके बाल सफ़ेद नहीं होंगे। अगर आपको बिच्छू ने काट लिया हो तो आप कलौंजी का इस्तेमाल करें। कलौंजी खाने से आपको बिच्छू का जहर नहीं चढ़ेगा। बतख का सूप पीने से गले में कभी भी आपको खराश नहीं होगी। अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा लाल बेग हैं तो अंडे का छिलका रख दें, इससे सारे लाल बेग भाग जाएंगे। छोटे बालों वाली औरत तिलों और सरसों के तेल में अंडा डालकर दही के साथ बालों में लगाएं, बाल बहुत जल्द लंबे हो जाएंगे। अगर आपको रात को नींद ना आए तो बिस्तर पर लेटकर फ़ोन रख दें और अपने से थोड़ी दूर पड़ी किसी चीज़ पर नज़र जमा लें। पाँच मिनट आंखें पूरी खोलकर गौर से इस चीज़ को देखें, नींद आ जाएगी। इसे दो तीन बार भी कर सकते हैं। रोज़ का एक खीरा खा लिया करो, कभी वर्जिश की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तरबूज का रस पिया करो, कभी खून की बोतल लगवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सुबह सवेरे ज़बान पर लहसुन लगाने से ज़बान पर छाले नहीं पड़ते। अगर आपके सर में बहुत सी जुएँ हैं तो आप अपने बाल नमकीन पानी में भिगो दें, इससे आपकी जुओं का ख़ात्मा हो जाएगा।
जनवरी में पैदा होने वाली लड़कियां मासूम होती हैं। फरवरी में पैदा होने वाली लड़कियां खूबसूरत होती हैं। मार्च में पैदा होने वाली लड़कियां खूबसूरत होती हैं। अप्रैल में पैदा होने वाली गुस्से की तेज़ होती हैं। मई में पैदा होने वाली कम अकल होती हैं। जून में पैदा होने वाली बेवकूफ़ होती हैं। जुलाई में पैदा होने वाली मगरूर होती हैं। अगस्त में पैदा होने वाली रोमांटिक होती हैं। सितंबर में पैदा होने वाली मुखलिस होती हैं। अक्टूबर में पैदा होने वाली ज़हीन होती हैं। नवंबर में पैदा होने वाली जज्बाती होती हैं। दिसंबर में पैदा होने वाली उदास और ख़ामोश तबीयत की मालिक होती हैं। केले और अंगूर एक साथ खाने से कभी पेचिश नहीं लगेंगे। hara dhaniya khany sy jism mein charbi nahi banti। chikandar ka chilka chehre par lagao, kabhi cream lagane ki zaroorat nahi padegi। kharbozy khany sy gurday mein kabhi pathri nahi banegi। लौंग पर नमक लगाकर चूसने से छींकें आना बंद हो जाती हैं। होप कि आज की ये वीडियो आपके लिए नॉलेजेबल रही होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा।